घूमने का शौक़ तो सबको होता है, लेकिन एक नई कंट्री में रहने के लिए मूव करना is a big exciting step और दूसरी तरफ थोड़ा सा मन में डर भी होता है। सो, ऐसी ही कुछ स्टोरी है हमारी यहाँ Netherlands की। हम यहाँ फरवरी 2022 को आए थे और आज हमें पूरा एक साल हो गया यहाँ पे आए हुए। हमारी डॉटर भी नेक्स्ट मंथ वन ईयर की हो जाएगी और मैं यहाँ पे डिपेंडेंट वीज़ा पे आई थी। Hello everyone, welcome to our channel. I hope कि आप सब अच्छे होंगे। सो गाइस, मेरी ये वीडियो का जो कंटेंट है वो जो नॉर्मल वीडियोस मैं अपलोड करती हूँ उससे थोड़ा सा डिफरेंट है। रीज़न बिहाइंड कि जैसे कि मैंने अभी बताया कि हमें Netherlands आए हुए को पूरा एक साल हो गया। So I just thought to share my experience with you all. हमारा last year बहुत ही एक्साइटिंग था क्योंकि last year एक नया फैमिली मेम्बर ऐड हुआ, Kathleen. अभी वो नेक्स्ट मंथ वन ईयर की हो जाएगी। हमने उसके साथ ऑलरेडी दो कंट्रीज़ घूम भी लिए हैं, तो हमारा ट्रैवल एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा था। अभी हम कहीं नहीं जा रहे हैं क्योंकि मैं वेट कर रही हूँ कि वो थोड़ी सी बड़ी हो जाए, थोड़ा चलना स्टार्ट कर दे, फिर हम अपना ट्रैवल कंटिन्यू करेंगे। तो जब हमने आना था तो I was pregnant at that time. हम थोड़ा सा सोच रहे थे उस टाइम पे कि ट्रैवल करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो तभी हमने अपने डॉक्टर से बात करी। डॉक्टर ने एग्जामिन करने के बाद बताया कि हाँ सब कुछ ठीक है, आप ट्रैवल कर सकते हो। फिट टू ट्रैवल सर्टिफिकेट मैंने डॉक्टर से ले लिया था इन केस अगर एयरलाइंस को ज़रूरत पड़े देखने की तो। तो फिर हमने अपनी बस जर्नी स्टार्ट कर दी। रास्ते में भी मेरी जर्नी बहुत स्मूथ रही क्योंकि मुझे प्लेन में थोड़ा बेडिंग सिस्टम मिल गया था। एवरीथिंग गोज़ वेल, तो बस हम Netherlands पहुंच गए। The Netherlands is a country known for its canals, tulips, windmills और यहाँ के अच्छे लोग। ये कंट्री बस एम्स्टर्डम तक नहीं है जो कि हम लोग मोस्टली सोचते हैं। यहाँ पे और भी बहुत सारी जगह है जो हम एक्सप्लोर कर सकते हैं, रह सकते हैं। हम लोग जब से यहाँ आए हैं I have learn a lot about people and culture. कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आप सबको पता होनी चाहिए if you are moving to Netherlands. So let's get start one by one. Number one is housing. So so, जब भी हमने कहीं नई जगह पे मूव करना होता है, सबसे पहले जो हमारे दिमाग में चीज़ आती है वो आती है घर। Netherlands में ट्वेंटियथ सेंचुरी में काफ़ी सारे घर बने थे, लेकिन ट्वेंटी वन सेंचुरी में हाउसिंग की शॉर्टेज आ गई क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे इमिग्रेंट्स आए, एक्सपाट्स हो गया उसमें और स्टूडेंट्स वगैरह। तो हाउसिंग की शॉर्टेज के कारण यहाँ पे प्राइजेज जो है हाउसेस के वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए। और हमारे केस में क्या था कि हमने यहाँ पे आने से पहले होटल बुक करवाया हुआ था और उसके बाद हमने उसी ड्यूरेशन के अंदर अंदर अपना घर भी ढूंढ लिया था। मोस्टली लोग यहाँ पे आने से पहले अपना होटल और एयरबीएनबी बुक करवा के आते हैं, लेकिन वो बहुत कॉस्टली पड़ता है। उसमें थोड़ी सी हेल्प हो जाती है अगर आपका कोई यहाँ पे नोन है तो वो आपके लिए घर देख के रखे और टोकन या एडवांस मनी वगैरह दे दे, क्योंकि अगर हम ऑनलाइन भी बुक करवा सकते हैं लेकिन उसमें थोड़ा सा रिस्क रहता है। तो इस टाइम पे Netherlands में हाउसिंग क्राइसिस बहुत है, तो आप अपने आप को लकी समझिए कि अगर आपने जो भी बजट डिसाइड किया है उसमें अगर आपको घर मिल जाए, नहीं तो कई बार बजट को ऊपर नीचे भी करना पड़ता है एज़ पर दी सिचुएशन। जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है रेजिडेंट परमिट और BSN number. If you are planning to stay in Netherlands for longer than 90 days तो आपको अपने Immigration ऑफिस विजिट करना पड़ेगा। वो आपके फिंगरप्रिंट्स लेंगे और आरपी कार्ड प्रोसेस कर देंगे। हमारे केस में क्या था, हमने Expat center की सर्विसेज ली थी विच आर चार्जेबल ऑल्सो। उन्होंने हमारा आरपी कार्ड के साथ साथ ही हमें उसी टाइम पे बीएसएन नंबर भी दे दिया था। अदरवाइज़ आपको दोनों की अपॉइंटमेंट अलग अलग से लेनी पड़ेगी अगर आप Expat center की सर्विसेज नहीं लेते हो। जैसे कि आरपी कार्ड के लिए आपको I N D dot N L से अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी और बी एस एन के लिए आपको अपनी म्यूनसिपैलिटी से अपॉइंटमेंट लेनी पड़ेगी वो कलेक्ट करने के लिए। बी एस एन एक ऐसा इम्पॉर्टेंट नंबर है जो आपको और भी काफ़ी जगह पे यूज़ होगा, जैसे कि अगर आपको बैंक अकाउंट ओपन करवाना है या फिर हेल्थ सर्विसेज की बात करें या फिर वर्किंग स्टार्ट करनी है। So in short it's a very important number which you don't have to disclose to any anyone. Next important जो पॉइंट जो है वो है register with your local municipality. आपने जब यहाँ पे घर ढूंढ लिया है तो आपको अपनी म्यूनसिपैलिटी पे, लोकल म्यूनसिपैलिटी पे आपको अपने आप को रजिस्टर करवाना है। उसके लिए आपको अपना पासपोर्ट या आईडी प्रूफ और any other document which signifies that you have a right to live at that place. हमारे केस में हमने हाउस का कॉन्ट्रैक्ट दिया था और हमारा आईडी प्रूफ लगा था हमारी रजिस्ट्रेशन के लिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट जो है वो है utilities. Depending upon your housing status, you need to sort out the utility provider for energy, electricity, TV, telephone, internet. और इन सब यूटिलिटीज़ का एक फ़िक्स्ड अमाउंट जो है वो हर मंथ आपके अकाउंट से डिडक्ट होगा, अलग-अलग सबका। और उस उसका जो सेटलमेंट है वो ईयर के एंड में होगा। आपने जितना उसमें से यूज़ किया होगा हर यूटिलिटी का बिल उसमें से एडजस्ट हो जाएगा और बैलेंस जो है वो आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। Next important point is to open a Dutch bank account. आप उसमें से ABN AMRO, ING, RaboBank, ASN कोई भी बैंक सेलेक्ट कर सकते हो या फिर Online Banks में भी अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हो, जैसे कि REVOLU हो गया, बंक, एन ट्वेंटी सिक्स। एंड आपको ऑनलाइन में ये फ़ायदा होगा कि कस्टमर केयर पे बात करके ही आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। बैंक अकाउंट ओपन कराने के लिए जो आपके डॉक्यूमेंट्स लगेंगे वो है passport, proof of address, ID proof, BSN। कई बार क्या होता है कि हमारा बीएसएन नंबर जो है वो हमें नहीं मिला होता है, तो उस केस में आप अपने ऑनलाइन अगर बैंक अकाउंट ओपन कर रहे हो तो आप कस्टमर केयर पे बात कर सकते हो। कुछ केसेस में ऐसा होता है कि वो अकाउंट ओपन कर देते हैं और आप, आपको कुछ दिन का टाइम मिलता है, उस दिन में उन दिनों में फिर आप बीएसएन नंबर उनको दे सकते हो और वो अपडेट कर देंगे।
इन हमारे केस में क्या था, हम आ, मेरे हस्बैंड ने ABN AMRO में अपना अकाउंट ओपन करवाया, लेकिन तब हमें BSN नंबर नहीं मिला था, तो सैलरी प्रोसेस करने के लिए अकाउंट ओपन करवाना था। उन्होंने फिर ABN AMRO के कस्टमर केयर पे बात करी थी, लेकिन उन्होंने आ, मना कर दिया था, उन्होंने अकाउंट ओपन नहीं किया था। तो उनका अकाउंट BSN नंबर मिलने के बाद ही ओपन हुआ था। तो ये केस टू केस डिपेंड करता है। आप, मैंने भी कुछ केसेस में सुना है कि अकाउंट ओपन कर देते हैं, फिर वो बाद में कुछ टाइम के अंदर अंदर आपको टाइम देते हैं, उस टाइम में आपको आपसे BSN नंबर लेके फिर वो अपडेट कर देते हैं। बट वो फिर आपको बैंक बात करनी पड़ेगी, अगर फिजिकल आप जा रहे हो तो फिजिकल ब्रांच में बात करनी पड़ेगी, अदरवाइज़ कस्टमर केयर पे बात करनी पड़ेगी। Next, the most and the very important step is health insurance. Health insurance जिस दिन आप Netherlands में लैंड करते हैं वो उसी दिन ही आपका स्टार्ट हो जाता है। अब उसमें हमारे केस में क्या था, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैं उस टाइम पे प्रेग्नेंट थी। हम लोगों ने जब यहाँ पे Netherlands में आ गए थे तो मेरे मन में था कि एक बार रूटीन चेकअप के लिए जाना चाहिए, बट उस टाइम पे मेरा हेल्थ इंश्योरेंस जो था वो एक्टिवेट नहीं था। तो मेरे भी माइंड में यही क्वेश्चन था कि विदाउट हेल्थ इंश्योरेंस क्या मैं डॉक्टर के पास विज़िट कर सकती हूँ। लेकिन देन मैंने अपने मिडवाइफ को कॉल किया, उनको अपनी सिचुएशन बताई। अब ये भी situation case to case depend करता है। अगर कोई भी नीड ऑफ आवर है, इमरजेंसी है, तो आप डॉक्टर के पास जा सकते हो अगर आपका हेल्थ इंश्योरेंस अभी तक एक्टिवेट नहीं हुआ है। मेरा भी एक्टिवेटेड नहीं था तो आई गो टू मिडवाइफ। मेरा उन्होंने फिर बाद में हमारा BSN नंबर ले लिया। उसमें क्या होता है कि जब आप इंश्योरेंस कंपनी सेलेक्ट कर लेते हो, आपको कहाँ से इंश्योरेंस लेना है, आप उस कंपनी से बात करके अपना बैक डेटेड इंश्योरेंस डलवा सकते हो। बैक डेट से इंश्योरेंस स्टार्ट हो जाएगा। मेरे केस में भी ऐसा ही था, हमने मिडवाइफ को BSN नंबर दे दिया था और मैं रूटीन चेकअप के लिए जाती थी, बट जब हमारा हेल्थ इंश्योरेंस एक्टिवेट हो गया तो कंपनी से बात करके हमने इंश्योरेंस को बैक डेटेड डलवा लिया था। और इसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट और ये है, जब भी आपको हेल्थ इंश्योरेंस की कंपनी को सेलेक्ट करना है कि कौन सी कंपनी का हेल्थ इंश्योरेंस लेना है, उसमें आपको बहुत ध्यान से करना है, क्योंकि आपके पास साल में सिर्फ एक ही बार ऑप्शन होता है। आप अपना हेल्थ केयर जो हेल्थ इंश्योरेंस का प्रोवाइडर है उस कंपनी को आप एक ही बार चेंज कर सकते हो। So you should be very careful while selecting the health insurance provider. So the next step is register with the local GP. आपको अपने एरिया के जीपी को कॉन्टैक्ट करना है और अपने आप को रजिस्टर करवाना है। इन केस अगर आपके एरिया का जीपी नहीं है तो आप किसी दूसरे एरिया के जीपी को भी कॉल करके बता के वहाँ पे अपने आप को रजिस्टर करवा सकते हो। एंड उसके लिए आपके पास हेल्थ इंश्योरेंस होना चाहिए और बाद में तो टेलीफोनिकली अपॉइंटमेंट बुक हो ही जाता है, और जो कि मोस्टली एक दो दिन के अंदर अंदर अपॉइंटमेंट की डेट मिल जाती है। But in case of any emergency आप इमरजेंसी नंबर डायल करके सेम डे का अपॉइंटमेंट भी ले सकते हो।
सो गाइस, ये सारे पॉइंट्स तो थे इंपॉर्टेंट एंड मैंडेटरी, जो कि आपको यहाँ पे आके वो सब चीज़ें करनी ही हैं। लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो मैंडेटरी और इम्पॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन एक प्लस ज़रूर है, जैसे कि डच लैंग्वेज। ये वैसे तो यहाँ पे सभी लोगों को इंग्लिश आती है एंड लेकिन अगर आप कहीं बाहर जाते हो, वहाँ पे ट्रैफिक के साइन आप बोल लो या फिर किसी स्टोर में विज़िट करते हो, सब चीज़ें वहाँ पे डच में लिखी होती हैं। तो अगर आपको आने से पहले थोड़े बहुत बेसिक्स वगैरह पता हैं तो that will be a good point also. यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की भी अगर मैं बात करूँ तो 80 से 85% जो जॉब है वो डच रिस्ट्रिक्टेड हैं। अभी लाइक मेरी जॉब इंडिया में जो थी वो बैंक में थी। अगर कस्टमर फेसिंग जॉब करनी है, Banks में करनी है, तो आपको उसके लिए डच जो है वो आनी ही चाहिए। उसके लिए आपको आपकी जो अपॉर्चुनिटीज़ है, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो और ज़्यादा हो जाएंगी। And if I talk about Dutch people, so they are very much awesome. वो हर किसी को स्माइल के साथ ग्रीट करते हैं। अगर आप उनको नहीं भी जानते हैं, they use to say hello always, एक स्माइल के साथ आपको मिलेंगे। सो, मेरा जो यहाँ का एक्सपीरियंस था वन ईयर का, वो बहुत ही अच्छा गया। मैंने जो जो भी पॉइंट्स आज डिस्कस करे हैं, मैं उन सब के लिंक्स जो हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे डाल दूँगी, ताकि आपको और डिटेल में अगर किसी चीज़ की इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो वो आपको वहाँ से मिल जाएगी। सो, एक चीज़ और जो सबसे ज़्यादा आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगी वो है बाईसाइकिल्स। यहाँ पे बाईसाइकिल्स की प्रॉपर पार्किंग्स वगैरह बनी हुई है। लोग यहाँ पे क्या करते हैं, अगर उनको ऑफिस में जाना है तो कुछ लोग तो बाईसाइकिल पे ही ट्राम और मेट्रो स्टेशन तक जाते हैं। मेट्रो और ट्राम में भी आप साइकिल लेके जा सकते हो। उसके बाद आप अपने जो स्टेशन पे आप पहुँच गए वहाँ से फिर बाईसाइकिल से आप अपने ऑफिस के लिए जा सकते हो। सो बाईसाइकिल भी एक यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है आपका। सो गाइस, ये था मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस जो मैंने सोचा आप सबके साथ शेयर करने के लिए। और अगर आपको इनमें से किसी पॉइंट की डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए या फिर इसके अलावा कुछ और आपको बात करनी है, कुछ पूछना चाहते हो, तो feel free to comment. I will feel very happy to answer. And if you feel this information informative, और अगर आपको लगता है कि कुछ पॉइंट है जिसके लिए मुझे अलग से वीडियो बनाना चाहिए तो आप वो भी बता सकते हो। And if you like this video, so please share it with others and like the video, subscribe to our channel if you are new. So thank you guys, have a good day, bye bye, take care.